Good morning my dear friends, मैं रोहित शर्मा स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल AAPKE GURUJI में। तो आई होप आप जो हमारे वन, वन वर्ड की जो 1000 प्लस की जो सीरीज़ है उसको फॉलो कर रहे होंगे, और अगर आप उसको फॉलो कर रहे हो तो डेफिनेटली आपको उससे जो बेनिफिट है इन वोकेबलरी सेक्शन में वो ज़रूर मिलेगा। शुरुआत करते हैं अपने दिन की एक, एक महत्वपूर्ण कोट्स के साथ। कलेक्ट मोमेंट्स नॉट थिंग्स। तो मोमेंट्स जो है ना, आप उनको कलेक्ट कीजिए, ना कि चीज़ों को। कई बार मैंने देखा है कि लोग घूमने जाते हैं फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ, वहाँ पे पिक्चर्स कलेक्ट करने लग जाते हैं बार बार कि ये देख तू मेरे साथ था, तू मेरे साथ था। वो उस पल में, जिस पल में होते हैं उस पल को कभी एंजॉय नहीं कर रहे होते हैं, यू नो। तो पिक्चर करने, पिक्चर कैप्चर करने से रेदर देन आप उस मोमेंट्स को एंजॉय करो, है ना, तो वो पिक्चर आपके दिमाग में ऑटोमेटिक सेव हो जाएगी और उसको यू नो किसी सिम कार्ड, किसी मेमोरी कार्ड की ज़रूरत नहीं है उस, उस, उस अपनी जो ब्रेन चिप है उसके लिए। That's why I using that collect moments not things. चीज़ें इकट्ठी मत करो, मोमेंट्स कलेक्ट करो। ओके, शुरुआत करते हैं अपने पहले वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के साथ। तो पहला वर्ड, वन वर्ड जो है वो है एक्सट्रोवर्ट। एक्सट्रोवर्ट का मतलब होता है दोस्तों बहिर्मुखी, an outgoing socially confident person. कहने का मतलब ये है कि एक ऐसा व्यक्ति जो अपनी फीलिंग्स को, अपनी भावनाओं को एकदम निर्बाध रूप से अब किसी के सामने जब रिप्रेजेंट कर देता है, दैट्स कॉल्ड एक्सट्रोवर्ट पर्सन। आगे आता है मिंगलर। मिंगलर का मतलब होता है दोस्तों मिलनसार, a person who engage easily with others at social fictions functions. एक ऐसा व्यक्ति जो दूसरे लोगों के साथ आराम से जो घुल मिल जाए ना, दैट्स कॉल्ड मिंगलर। ओके, मिंगलर यानी मिलनसार। आगे है मूडी। मूडी का मतलब होता है दोस्तों उदासीन, a person with unpredictable changes of mood. एक ऐसा व्यक्ति जिसका अनप्रिडिक्टेबल, प्रिडिक्ट का मतलब होता है अनुमान लगाना, अनप्रिडिक्ट का मतलब होगा जिसका अनुमान ना लगाया जा सकते। एक, मतलब उसको खुद को ही नहीं पता है कि मेरा मूड अभी कैसा है, मतलब उसका आज आप उसको प्रिडिक्ट नहीं कर सकते कि उसका मूड कैसा है। वो ना हर टाइम शफल होता रहता है उसका मूड, है ना। और कहते भी है ना, जो व्यक्ति किसी एक चीज़, हर जो व्यक्ति कभी भी बार बार जब सिचुएशन उसके अगेंस्ट हो जाए और जब वो शफल करता है हर सिचुएशन पर, तो वो व्यक्ति कभी भी किसी एक सिंगल चीज़ के साथ जस्टिस नहीं कर सकता, हाँ। तो that's called moody, a person with unpredictable changes of moods. Okay, move on the next item, it's epicurean. Epicurean का मतलब होता है one whose attitude is eat, drink and be merry. इसका आप यूँ भी कह सकते हो एक तरीके से स्वाद लोलुप और रसिया भी इसको बोल सकते हैं। कहने का अर्थ है कि ऐस-, ऐसा व्यक्ति जिसको यू नो जॉय, खाना पीना, घूमना फिरना, मस्ती करना पसंद है, है ना, that's called epicurean. Move on the next item, एंटिक्विटेड, एंटिक्विटेड का मतलब होता है ए थिंग और पर्सन बिहाइंड टाइम। एंटिक्विटेड जो वर्ड बना है वो एंटीक से बना है। एंटीक का मतलब क्या होता है? स्पेशल, यूनिक, जो बहुत पुरानी है, काफ़ी पुरानी। एंटीक का जनरली सेंस पुराने सेंस में लिया जाता है ना, तो बिहाइंड टाइम, समय से परे हो जब कोई चीज़, अर्थात बहुत पुरानी हो, दैट्स कॉल्ड एंटिक्वेटेड, एंटीक, प्राचीन। Move on the next item, it's indolent. Indolent का मतलब होता है वांटिंग टू अवॉइड एक्टिविटी और एक्सटर्शन, लेजी कह सकते हैं अपने, है ना। एक्टिविटी, किसी भी चीज़ की बाहरी एक्टिविटी करने में वो उसको शर्म, शर्म तो नहीं कह सकते, एक आलस फील होता है उसको कि, कि मैं बाहर नहीं जाऊंगा, खेलना खेलूँगा नहीं, मैं मतलब मोबाइल में ही कोई गेम वेम खेलना है तो मोबाइल में खेल लूँगा, बाहर नहीं जाना मुझे, है ना, कोई अदर फिजिकल एक्टिविटी करने से बचता है, दैट्स कॉल्ड इंडोलेंट, हाँ, अकर्मण्य। Move on the next item, it's lethargic. Lethargic का मतलब होता है आलसी, sluggish and apathic. Slug same he sense है दोनों का दोस्तों, स्लगिश एंड एपैथिक का मतलब भी आलसी ही होता है, और I think easy to understand है, इसको ज़्यादा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। आगे चलते हैं, स्लगिश। देखो दोनों को ऊपर अभी हमने स्लगिश पढ़ा था, स्लगिश आगे आ भी गया है। स्लगिश का मतलब होता है सुस्त, स्लो मूविंग और इनएक्टिव। सेम वही चीज़ होगी लगभग कि आप किसी भी काम को एकदम धीरे धीरे कर रहे हो, है ना, और या फिर आप बिल्कुल इनएक्टिव ही हो, एक्टिव हो ही नहीं, आप कोई फिजिकल एक्टिविटी नहीं कर रहे हैं, दैट्स कॉल्ड स्लगिश। आगे चलते हैं लेजी। लेजी का मतलब होता है आलसी, अनविलिंग टू वर्क और यूज एनर्जी, काम करने की इच्छा ही नहीं हो, मतलब अपनी एनर्जी को, अपनी पोटेंशियल को, आप, आपकी पोटेंशियल, आप उस पोटेंशियल को किसी वर्क में डालने की आपकी विलिंग, विलिंगनेस ना हो ना जब तक, तब तक आपको वो काम करना भी नहीं चाहिए। क्योंकि अगर आप अनविलिंगली जब कोई काम करते हो, काम कभी भी you know उस, उस वर्क के साथ आप, आप एक, आप एक जस्टिफिकेशन, आप एक जस्टिफाई नहीं कर रहे हो, आप उसके साथ एक कुछ न्याय नहीं कर रहे हो उस काम के साथ, यू नो। जब भी आप कुछ करो, आपका कोई पैशन है तो उसे ना विलिंगली फॉलो करो। अगर आप किसी चीज़ को विलिंगली फॉलो करते हो ना तो वो काम आपका यू नो एकदम इंग्लिश में बोलते हैं बाई लीप्स एंड बाउंड्स, दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की करते हो आप उस तरीके से। So don't be lazy. Next introvert. Introvert दोस्तों जो पीछे हमने पढ़ा था एक्सट्रोवर्ट, उसका एंटोनियम है। एक्सट्रोवर्ट का मतलब क्या होता है, अपनी फीलिंग्स को बाहर एकदम सबके सामने रिप्रेजेंट कर देता है, और इंट्रोवर्ट का होता है तो फीलिंग्स को रिप्रेजेंट नहीं करता, अंतर्मुखी, शाई, शर्मीला, रेटिशियंट, कम, रेटिशियंट पर्सन जो कम बात करता हो, है ना। ओके, ये आज के दस जो हैं वो ख़त्म हो गए। सो आप अगर सीरीज़ को फॉलो कर रहे हो तो आप इसका रिवीजन ज़रूर कीजिए, और आज दिन या आज या दोपहर तक मैं आज के डे में आपको जो है रिवीजन की एक से लेके हंड्रेड तक की जो रिवीजन की क्लास है वो क्लास डाल दूंगा। सो जो बच्चे डेली के क्लास को फॉलो नहीं कर रहे हैं, क्योंकि डेली के क्लास में क्या हम पूरे वर्ड के पीछे पूरा एक्सप्लेनेशन देते हैं, तो अभी जो रिवीजन है उसमें ऐसा नहीं होगा, लेकिन अगर आप वो डेली की क्लास नहीं फॉलो कर रहे हो तो आई रिक्वेस्टेड टू यू, आप वो वीडियो ज़रूर देखें, रिवीजन वीडियो, उसमें आपकी एक ही वीडियो में एक से लेकर हंड्रेड तक जो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है वो कवर हो जाएंगे। इसी के साथ मैं अलविदा, अलविदा लेता हूँ। जय हिंद, जय भारत।